अगर लुकअप वैल्यू की बात की जाए तो लुकअप वैल्यू में हमने टेक्स्ट लेके देखा है और उसके कई एग्जाम्पल किए। तो लुकअप वैल्यू में आज हम टेक्स्ट ले सकते हैं, लुकअप वैल्यू में हम नंबर ले सकते हैं, रेफरेंस ले सकते हैं, कोई लॉजिकल वैल्यू ले सकते हैं, कुछ भी जो आपका दिल करे। ये आपने स्टेप के एग्जांपल आपने कई सारे किए हैं। आज थोड़ा सा चेंज करते हैं। क्या कभी मुझे किसी इमेज को लुकअप कराना हो, पॉसिबल है क्या? तो आज के एग्जांपल में हम लुकअप वैल्यू में टेक्स्ट नहीं, नंबर नहीं, लॉजिकल नहीं, रेफरेंस नहीं, इमेज लेके देखेंगे। देखते हैं आज इमेज को ये लुकअप वैल्यू में पिक करके उसके बेस पे कुछ दूसरी चीजें जो मुझे एक्सट्रैक्ट करके लेके आना है वो लेके आ पाता है या नहीं।
सब्सक्राइब कीजिए innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए एक्सेल और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
ये देखिए इस एग्जांपल में यहाँ पे कुछ कंट्री के नाम रखे हुए हैं और उसके सामने उसका फ्लैग रखा हुआ है एज अ इमेज। अब मैं चाहता हूं कि इस dropdown list से जिस भी कंट्री को यहां से मैं सेलेक्ट करूं उसका फ्लैग यहां पे पॉपुलेट हो गया है। दैट मींस ये टेक्स्ट लुकअप नहीं है, ये नंबर लुकअप नहीं है, ये रेफरेंस लुकअप नहीं है और ये लॉजिकल लुकअप नहीं है, ये image lookup है। मैं चाह रहा हूं जैसे देखिए यहां से इंडिया पिक किया ना, ये देखिए उसका फ्लैग सामने आ गया, मतलब इमेज को एज ए लुकअप वैल्यू के बेस पे उस इमेज को उठा के लेकर आ रहा है डेटा सेट से। ठीक है, तो हम ये एग्जांपल करके देखना चाहेंगे। मैं बिल्कुल स्क्रैच से कराता हूं कैसे कैसे मैंने किया है। सबसे पहले मैंने क्या किया है, यहां पे तो कुछ कंट्री के नाम लिख दिए गए हैं और उसका इमेज उसके सामने ये क्रॉप कर करके रख दिया गया है। देख रहे हैं, ये उसके सामने उसके इमेजेस रखे हुए हैं, जितने कंट्री है उसके सामने उसका इमेज पहले रख दिया गया। उसके बाद क्या किया गया है वो देखिए। फिर मैंने क्या किया, तो पहले यहां पे एक dropdown list बना लेते हैं जिसके अंदर ये इंडिया, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका दिखे। तो dropdown list बनाने के लिए data validation के थ्रू हम लोग क्या बना लेते हैं, list बना लेते हैं। शॉर्टकट ऑल्ट डी एल, हम कहां पहुंच गए, data validation में, और यहां से एक बना लीजिए list छोटा सा। ये रहा आपका list, बना लिया। यहां पे कर्सर रखा और यहां से इसको सेलेक्ट कर लिया, तो ये आ गया आपको list पॉपुलेट हो गया। ये देखिए इस dropdown पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे list दिख रहा होगा, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका। ये मैंने फॉन्ट का साइज बढ़ा रखा है, तो ठीक है, आप यहाँ से फॉन्ट का साइज और कलर बैकग्राउंड डाल कर रखा है, बस इतना कर रखा है। ठीक, ये अपने आप उतना बड़ा साइज नहीं आ रहा है। ठीक है, ये करने के बाद जब ये आपने कर लिया, ये dropdown बना लिया, ये पहला काम खत्म। उसके बाद स्टेप्स देखते रहिएगा, कर्सर यहां रखा। अब नेक्स्ट स्टेप देखिए, अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये जो इमेजेस यहां रखे हुए हैं इसमें से किसी एक इमेज को सेलेक्ट किया। ठीक है, अब इसको मैंने यहां से कंट्रोल सी कॉपी किया, कर्सर यहां रखा और यहां पेस्ट नहीं करना है। ठीक है, पेस्ट करने से कोई बेनिफिट नहीं होगा। यहां पे क्या करना है, कर्सर यहां रखने के बाद आपको जाना है, ये जो पेस्ट ऑप्शन होता है ना, यहां पे जाइए, इस dropdown पे है ना, यहां से ये देखिए सबसे राइट हैंड साइड में है ना picture, ये ये वाला सेलेक्ट करना है picture. That means क्या, वो जो है picture, वो जो है वहां से लिंक हो गया। एक picture को आपने लिंक करा दिया आपने, तो आपने यहां पे picture को लिंक कर दिया उससे। इतना काम कर लिया। इतना काम करने के बाद अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, ये picture link करा दिया आपने, एक इमेज को कॉपी किया और उस इमेज को वहां से लिंक करा दिया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, कर्सर अब आप यहां पे जाकर रख दो, इंडिया जहां पे था ना पोजीशन वहां पे जाकर कर्सर रख दिया, क्योंकि अगर यहां पे कर्सर रखा रहेगा तो जब मैं फॉर्मूला लगाने की कोशिश करूंगा तो वहां से कर्सर मूव नहीं होता रहता है, इसलिए मैंने पहले रख दिया है, ठीक। तो कर्सर आपने कहां रख दिया, यहां पे जाकर रख दिया, एक्टिव कर्सर आपका वहां है। अब आपको एक और स्टेप करना होगा, वो स्टेप क्या करना होगा वो देखिए। अगले स्टेप में you need to go to formula tab, चले गए, यहां पे डिफाइन नेम कर दिया, डिफाइन नेम पे क्लिक, और यहां पे कुछ भी नाम, कोई भी, ठीक है, मान के चलते हैं इमेज लुक, कुछ भी, ये मैंने नाम रख दिया, वो आप अपनी मर्जी से कुछ भी नाम रख लेना। अब यहां पे एक फंक्शन यूज करेंगे, रेफर्स टू में ये रेंज सीधा नहीं लेना है, रेफर्स टू में मुझे फंक्शन के बेस पे कॉल कराना है ना, डायनामिकली कॉल कराना है। तो यहां पे पास कीजिए इक्वल टू index. Index को क्या चाहिए होता है, याद करें, index को पहले चाहिए होता है एरे, है ना। एरे का मतलब क्या होता है, एरे का मतलब होता है जो आपको एज अ आउटपुट चाहिए वो index को एज अ एरे में पास करना होता है। तो हम लोगों को यहाँ पे आउटपुट क्या चाहिए, हमें यहाँ पे इमेज चाहिए ना सारा, कि भाई साउथ अफ्रीका सेलेक्ट करूं तो साउथ अफ्रीका, इंडिया सेलेक्ट करूं तो इंडिया। अभी जो आपने लिंक करा रखा है वो तो एक इमेज को लिंक करा रखा है। अगर साउथ अफ्रीका यहाँ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका की इमेज थोड़ी चेंज हुआ, नहीं हुआ ना, वो तो अभी इंडिया वाला पेस्ट हो रखा है। तो वो डायनामिकली चेंज हो, इसके लिए अभी अभी ये काम करने जा रहे हैं, ठीक है। अब यहां पे पास किया आपने index, और index को क्या चाहिए होता है, एरे। एरे में हम वो रेंज लेते हैं जो आपको आज आउटपुट में चाहिए। तो हमें आउटपुट में क्या चाहिए, हमें आउटपुट में चाहिए फ्लैग। देख लीजिए index पास किया और आउटपुट में यहां पे कर्सर रखा और इधर चले गए राइट हैंड साइड, ठीक। तो अब वो रेंज ले रहे हैं आप, वो वाला रेंज ले रहे हैं अब आप। अब आपने ये रेंज यहां से ऐसे यहां से यहां तक इमेज सेलेक्ट कर लिया, तो ये हो गया हमारा क्या, ये जो रेंज हो गया ये हो गया हमारा एरे, कॉमा, उसके बाद क्या मांगता है आपसे, रो नंबर। तो रो नंबर में क्या पास कर देंगे हम, match. देखिए कितना आसान है, match. match को क्या चाहिए होता है, लुकअप वैल्यू। ये रहा मेरा लुकअप वैल्यू, है ना। match को चाहिए लुकअप वैल्यू, कॉमा, फिर क्या चाहिए होता है match को, लुकअप एरे। तो ये रहा लुकअप एरे। ये साउथ अफ्रीका मिलेगा कहां पे, इसी रेंज में मिलेगा ना, तो जब मिल जाएगा उसके सामने का इमेज उठा लेगा वो, ठीक है। कॉमा जीरो, ब्रैकेट इसका बंद, ब्रैकेट फिर से बंद। ये देख लीजिए index match. क्यों? क्योंकि अगले match की तो हमें जरूरत ही नहीं है, यहां पे कॉलम जैसी चीज तो है नहीं, तो हम कॉलम वाली चीज क्यों पास करें। तो यहां पे नेक्स्ट match की जरूरत नहीं है, मतलब कॉलम वाले match की जरूरत नहीं है। इतना काम करने के बाद आप यहां ओके बटन पे प्रेस कर दीजिए। ये काम कर लिया। इसके बाद अब एक आखिरी स्टेप रह गया है। आखिरी स्टेप क्या करना है, यहां पे अभी चेंज करने से कोई फर्क दिख रहा है अभी आपको क्या? नहीं ना, देखिए ये देखिए कुछ भी नहीं हो रहा, बस एक लास्ट वो देखिए कर्सर यहां रखा और ये इमेज अभी तो एक कॉपी है ना, हमें तो index वाला जो हमने फॉर्मूला लगाया है उससे इसको एड ऑन करना है जिससे कि वो डायनामिकली चेंज हो सके। तो अब क्या किया जाएगा, पहले इसको सेलेक्ट करके रख लेते हैं। अब कर्सर यहां पे रखा, यहां पे इक्वल टू किया, और आपको याद हो अभी अभी जो डिफाइन नेम में जो नाम रखा था वो क्या रखा था, वो रखा था आपने इमेज लुक, है ना। ये आपने इमेज लुक ऐसे सेलेक्ट किया और एंटर, ये रहा आपके सामने इमेज, हो गया चेंज। देख लीजिए यहां पे आपने इमेज को लुकअप कराया है, देख लीजिए इंडिया तो इंडिया वाला इमेज, ऑस्ट्रेलिया तो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका तो साउथ अफ्रीका। इस तरीके से मैं इमेज को भी लुकअप करा सकता हूं। किसी data सेट में से मुझे इमेज को एक्सट्रैक्ट करके लेकर आना हो किसी लुकअप वैल्यू के बेस पे, तो वो भी हो सकता है। आपने इसके स्टेप्स को रिकैप ले रहा हूं। आपने क्या देखा, सबसे पहले मैंने यहां dropdown बनाया। dropdown बनाने के बाद मैंने क्या किया, यहां से एक इमेज कॉपी किया और इस सेल से उसको लिंक कर दिया। कहां पे जाके, होम टैब में इस पेस्ट ऑप्शन के जाके यहां इसके थ्रू। उससे अगला स्टेप क्या किया आपने, डिफाइन नेम में गए और वहां पे आपने index का एक फॉर्मूला लिखा जिसमें आपने पास किया index एरे। एरे में क्या पास किया आपने, वो जो आउटपुट में चाहिए, आउटपुट हमें इमेज चाहिए इसलिए हमने आउटपुट में इमेज ले लिया। कॉमा match किसके बेस पे चाहिए, तो match को लुकअप वैल्यू चाहिए होता है, दिया आपने ये नाम यहां से, और वो मिलेगा कहां, दिया आपने कंट्री का list, कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद किया आपने। उसके बाद ये इमेज को सेलेक्ट किया और साथ के साथ यहां पे इक्वल टू प्रेस किया, ठीक है, और जो उसका नाम दिया था डिफाइन नेम में इमेज लुक, वो लिख के और एंटर, यहां पे इमेज डायनामिकली चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने image lookup करके देखा, जरूरत होती है image lookup की भी, इसलिए मैंने बताने की कोशिश की। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के किसी बेहतरीन एग्जाम्पल के साथ। Thank you. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो के पसंद आने पे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एडवांस एक्सेल, एसक्यूएल और अदर आईटी रिलेटेड टेक्नोलॉजी सीखने के लिए आप हमारे virtual classroom training session join कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.